Hello everyone, very welcome to NETJRF Solutionist. मैं Abhishek Kumar Jha. कैसे हैं आप सभी लोग, क्या हाल चाल है? तो अभी अभी नोटिफिकेशन रिलीज हुआ है, दो एग्जाम्स का अलर्ट आ चुका है, सेट के पेपर मध्य प्रदेश के और छत्तीसगढ़ के। इस पूरे वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगा कि कैसे करनी है तैयारी, क्या रहेगा सिलेबस और कब हो सकती हैं परीक्षाएं इनकी। इस वीडियो को फटाफट हम सभी लोग स्टार्ट करते हैं। देखिए, मध्य प्रदेश जो पिछले साल इसने एग्जाम अपना करवाया था और छत्तीसगढ़ भी लगातार इस पेपर को करवाते रहता है, तो दोनों ही स्टेट जो हैं काफ़ी अभी फ़िलहाल तो काफ़ी ज़्यादा अपडेटेड हो चुके हैं। आप देखेंगे कि इनकी परीक्षाएं लगातार आयोजित की जा रही हैं। मैं आपको सारी बातें बताऊंगा कि क्या रहेगी इसकी रिक्वायरमेंट, कैसे करनी है तैयारी, सिलेबस क्या रहेगा, इस पूरी बात को मैं आपको बताऊंगा इस पूरे वीडियो में, तो अंत तक जरूर देखिएगा। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोग को बताना चाहूंगा कि आप AKJ Academy ऐप के थ्रू जुड़ सकते हैं पढ़ाई करने के लिए। अगर आप UGC NET एग्जाम्स की या सेट एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो AKJ Academy एप्लीकेशन पे आप लोगों को कंप्लीट लाइव क्लासेस और रिकॉर्डेड सेशंस प्रोवाइड करवाए जाते हैं। geography सब्जेक्ट के लिए this is one and only platform जहां पर आपको कंप्लीट सिलेबस पढ़ाया जाता है विथ डिटेल एक्सप्लेनेशन। इसके साथ ही आपको हर एक टॉपिक के ऊपर पीडीएफ भी दिया जाता है और साथ ही साथ आपको वीकली मॉक टेस्ट भी करवाए जाते हैं जो आपके उन्हीं चैप्टर्स के ऊपर बेस्ड होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। देखिए, जो नोटिफिकेशन रिलीज हुआ है, मैं आप लोगों को सीधा उसी नोटिफिकेशन विंडो पे लिए चलता हूं। देखिए, ये दो नोटिफिकेशन रिलीज हुए हैं। आप अगर ध्यान से देखें यहाँ पर, तो ये नोटिफिकेशन जो आप देख रहे हो ये है मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग का नोटिफिकेशन, ठीक है, मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग का नोटिफिकेशन। इस नोटिफिकेशन को अगर आप देखोगे तो इसने अभी हाल ही में रिलीज किया है, है ना, इसने भी हाल ही में रिलीज किया है, यानी कि राज्य पात्रता परीक्षा 2024 आ चुका है। इसमें मैं आपको फटाफट बताता हूं क्योंकि मुझे दो कंटेंट, दो स्टेट के एग्जाम के बारे में बताना है। देखिए, महत्वपूर्ण तिथियों को हम देख लेते हैं। तो अगर इसके हम महत्वपूर्ण तिथि की बात करें तो विज्ञापन आ चुका था इसका 15 को ही, ठीक है, और आवेदन भरने की प्रारंभिक तिथि जो है वो 21 मार्च को है, यानी आप 21 मार्च से अपना एप्लीकेशन भर सकते हैं, 21 मार्च से भर सकते हैं। और कब तक भर सकते हैं, अंतिम तिथि कब तक है, तो अंतिम तिथि है 20 अप्रैल को, यानी कि पूरे एक महीने आपको मिलते हैं, ठीक है, है ना, पूरे आपको एक महीने मिलते हैं। 21 मार्च से 20 अप्रैल तक आप पूरा एप्लीकेशन भर सकते हो। एक महीना समय मिलता है, UGC NET भी एक महीना समय देता है, बाकी सेट के एग्जाम्स में वन मंथ टाइम देते हैं, ठीक है। और इसका बाकी सारा चीज देख लेते हैं हम, क्योंकि परीक्षा शुल्क भी बड़ा महत्वपूर्ण है। देखिए, परीक्षा शुल्क की जहां तक बात करें तो दो सौ पचास रुपए है उन लोगों के लिए जो मध्य प्रदेश के मूल निवासी हैं, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति से हैं या अन्य पिछड़ा वर्ग से हैं या ईडब्ल्यूएस से हैं या दिव्यांगजन की श्रेणी में हैं, इन सभी लोगों के लिए 250 प्लस 40 रुपए जो अतिरिक्त पोर्टल शुल्क है, यानी कुल मिलाकर के 290 रुपए आपका लगेगा। जबकि इनके अलावा अन्य श्रेणियां या मध्य प्रदेश के बाहर के जो भी लोग हैं, अगर आप मध्य प्रदेश के बाहर के हैं तो आप लोगों से पाँच सौ रुपये और प्लस चालीस रुपये यानी कि पाँच सौ चालीस रुपये आपको देना पड़ेगा, जो कि ठीक है। UGC NET पहले एक हज़ार लेता था, मतलब पाँच सौ लेता था, वो भी एक हज़ार रुपये लेता है। विलंब अगर देर करेंगे तो पचास रुपये एक्स्ट्रा आपको भरना पड़ेगा, और प्लस अगर विलंब शुल्क के साथ ऑनलाइन आवेदन करने की तिथि तक करते हो तो तीन हजार रुपये एक्स्ट्रा लगेंगे। लेट मत करिएगा, जैसी एप्लीकेशन विंडो ओपन होगा भर लीजिएगा, ठीक है, मैं आप लोगों को बता दूंगा। और दूसरा जो नोटिफिकेशन है, छत्तीसगढ़ व्यावसायिक परीक्षा मंडल, छत्तीसगढ़ राज्य पात्रता परीक्षा की जो तिथियां हैं वो आप यहां पर देख सकते हैं। तिथियों को आप यहां पर देख सकते हैं कि आवेदन भरने की प्रारंभिक तिथि है सोमवार तेरह पांच दो हजार चौबीस। तेरह पांच दो हजार चौबीस का मतलब समझ रहे हैं, तेरह मई से शुरू होगा, ठीक है, दो हजार चौबीस, तेरह मई से शुरू होगा ये। और ऑनलाइन आवेदन पत्र भरकर ऑनलाइन परीक्षा शुल्क जमा करने की अंतिम तिथि है नौ छः दो हजार चौबीस, यानी कि नौ जून को पेपर का भरने का अंतिम तिथि है, ठीक है, नौ जून को। तो कुल मिलाकर के आपको लगभग लगभग एक महीना दिया जा रहा है यहाँ पर भी, तीस दिन का। यहाँ पर टेंटेटिव डेट भी है, परीक्षा की संभावित तिथि के बारे में भी सूचना है। बता रहे हैं कि सात सात को रविवार, यानी कि सात जुलाई, ठीक है, सात जुलाई 2024 को पेपर भी हो सकता है। संभावित तिथि है, कोई फिक्स नहीं कि होगा ही, बट हो सकता है। अब आप देखेंगे कि परीक्षा भरने के बीच और जुलाई लगभग आपको एक महीना एक्स्ट्रा मिल रहा है। अब कुल समय सीमा की हम बात कर लें, अगर सात जुलाई को पेपर होता है तो, अगर सात जुलाई को पेपर हो रहा है, ठीक है, मान लीजिए सात जुलाई को पेपर हो रहा है तो अब आगे क्या हो सकता है, अब आपको मैं बताता हूं कि आगे और क्या चीजें हो सकती हैं, ठीक है। आगे जो है, अब आपको मैं सारी चीजें बताता हूं। देखिए, अब संभावना है, चांसेस हैं कि सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं सीजी सेट की बात कर लेते हैं। अब देखिए, इसका जो एग्जाम है वो हो सकता है जुलाई में, जुलाई में हो सकता है परीक्षा, ठीक है, परीक्षा जो है वो जुलाई में हो सकता है। जबकि अगर हम एमपी की बात करें, एमपी सेट की बात करें हम, इसका परीक्षा अभी नहीं होगा क्योंकि अभी देखिए इलेक्शन स्टार्ट हो रहे हैं, है ना। 19 अप्रैल को पहला वोट पड़ेगा और मई में 3-4 को आसपास जो है सब कुछ कंक्लूड होगा। तो अप्रैल में और जून में ख़त्म होगा, तो जून तक तो कोई फिलहाल 10 जून तक तो कोई एग्जाम नहीं होने वाला है। एमपी का जब भी परीक्षा होगा तब आप मान के चलिए कि इनका भी जुलाई तक हो सकता है, मान के चलिए, एक टेंटेटिव डेट हम मान के चलते हैं क्योंकि दोनों की तिथियां साथ निकली हैं और परीक्षा जो है इनका भी जुलाई में हो सकता है। तो आपके पास कुछ कुल महीने बचते हैं, मार्च के 15 दिन, मार्च के 15 दिन, मार्च के बाद आता है अप्रैल, ठीक है, 30 डेज, अप्रैल के बाद आता है मई, मई के हो गए 30 डेज, उसके बाद हो गया जून। जून का मान लीजिए पहला सप्ताह, हम इसको 10 दिन लेके चलते हैं, टेंटेटिव 10 दिन। तो आपके पास लगभग कितने दिन बचते हैं, 30 30 60, 60 10 70, 70 10 80 5 85, लगभग आपके पास 85 दिन। कुल दिनों की संख्या है ना, कुल टाइम, कुल समय कितना है, 85 डेज, 85 दिन। लमसम 3 महीना मान लें, 3 महीना लमसम मान लें, 3 महीने तक आपको समय दिया गया है, जुलाई में आपका पेपर हो जाएगा, ठीक है। अब आपको इस तरीके से पढ़ाई करनी है, 3 महीने को ध्यान में रख करके, कम से कम समय आपको ये लेकर के चलना है। अब एग्जाम का डेट जुलाई के बाद अगस्त में भी जा सकता है क्योंकि खुद उन्होंने लिखा है टेंटेटिव, संभावित, हम कोई भी प्रेडिक्शन इस पे अभी नहीं कर सकते। अब इसके लिए क्या करना होगा आपको, अब मैं बात करता हूं सिलेबस की, ठीक है। मैं आपको दिखाता हूं सिलेबस, ठीक है। अब आप देखिए सिलेबस, देखिए सिलेबस जो है वो लगभग पूरा सिलेबस UGC NET का फॉलो करता है छत्तीसगढ़, पूरा सिलेबस फॉलो करता है मध्य प्रदेश सेट का पेपर भी पूरा। आप देखेंगे भूगोल विषय का जो पूरा सिलेबस है, आप देखिए इसमें, इसमें आपको भू आकृति विज्ञान जो है, है ना, भू आकृति विज्ञान है, जलवायु विज्ञान है, समुद्र विज्ञान है, पर्यावरण भूगोल है, जनसंख्या अधिवास भूगोल है, आर्थिक गतिविधि है, क्षेत्रीय विकास का, क्षेत्रीय विकास का भूगोल है, सांस्कृतिक सामाजिक राजनीतिक भूगोल है, भौगोलिक चिंतन है और भौगोलिक तकनीकियां हैं, प्रैक्टिकल geography. कुल 10 यूनिट, कुल 10 यूनिट हो गए आपके geography के। अब आप देखिए अब आप देखिए इसका जो paper 1 है, ठीक है, paper 1 का सिलेबस, दो पेपर होते हैं, दो पेपर होते हैं। अब इसमें देखिए आपको क्या क्या चीजें दी गई हैं। यहाँ पर देखिए शिक्षण अभिवृत्ति है, शिक्षण यानी कि जो teaching aptitude है वो हो गया, ठीक है। teaching aptitude का पूरा ये सिलेबस है, ये पूरा सिलेबस teaching aptitude का है, जिसमें आपको शिक्षण पढ़ना है, शिक्षार्थी की विशेषताएं पढ़नी है, शिक्षण प्रभावक तत्व पढ़ने हैं, उच्च अधिगम संस्था में शिक्षण की पद्धति को पढ़ना है, शिक्षण सहायक सामग्री पढ़नी है, मूल्यांकन पद्धतियां, इनको भी पढ़ना है आपको। आगे देखिए शोध अभिवृत्ति है, यानी कि जो रिसर्च एप्टीट्यूड है वो हो गया, इसमें पूरा शोध से रिलेटेड कॉन्सेप्ट रहेगा। इसके अलावा आरसी, बोधगम्यता, आरसी है ना, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, ये रहेगा पूरा एक। संप्रेषण यानी कि जो कम्युनिकेशन है वो रहेगा। इसके अलावा गणितीय तर्क, मैथमेटिकल रीजनिंग और उससे रिलेटेड चीजें रहेंगी, ठीक है। उसके बाद देखिए, उसके बाद युक्ति युक्त तर्क, लॉजिकल रीजनिंग रहेगा इसमें। इसके दो पार्ट हैं, एक तो नॉर्मल लॉजिकल जो सेक्शन है और दूसरा जो है भारतीय है ना, भारतीय तर्कशास्त्र से संबंधित है, ये हो जाएगा। फिर आंकड़ों की व्याख्या यानी कि डीआई, डेटा इंटरप्रिटेशन हो जाएगा यहाँ पर, ये पूरा यूनिट है। सूचना और संचार प्रौद्योगिकी ict हो जाएगा, यहाँ पर आपको पढ़ना है। और उसके बाद आपको पढ़ना है लोग विकास और पर्यावरण, पीपल डेवलपमेंट और एनवायरनमेंट पढ़ना है। ये काफी बड़ा सेक्शन होता है, geography से रिलेटेड होता है। फिर अंत में आपका उच्च शिक्षा प्रणाली इकाई 10, ठीक है। इसमें एक छोटा सा सेक्शन होता है आपका नीतियां, सुशासन, राजनीति और प्रशासन से संबंधित, ये अलग है उच्च शिक्षा से, ठीक है। तो ये टोटल 10 यूनिट होते हैं आपके इस पूरे पेपर में। ये देखिए इंग्लिश में भी ये सेम कंटेंट है ना, मैंने रखा हुआ था सेम कंटेंट। teaching aptitude में देख लीजिए, research, comprehension, mathematical reasoning, logical reasoning, इसके अलावा data interpretation, information communication technology, people development environment और अंत में higher education सिस्टम, ठीक है। ऐसे ही आपका geography का भी है, देख लीजिए, geomorphology, climatology, oceanography, geography of environment, population settlement geography, geography of economic activity, regional development planning, cultural social political geography, geographic thought, geographical technique और geography ऑफ इंडिया। ये 10 यूनिट हो गए। दोनों पेपर में मिला के आपको कुल 20 यूनिट पढ़ाई करनी है 3 महीने में, 20 यूनिट, 20 यूनिट। अगर आपने पहले से कुछ पढ़ा हुआ है तब तो ठीक है, अगर एकदम से भी नहीं पढ़ा है तब तो समय बहुत कम है, आज से ही लगना पड़ेगा। इसमें देखिए जियोमॉर्फोलॉजी का क्या सेक्शन है, ये पूरा आपको पढ़ना है, है ना। अगर आपको डिटेल में पूरा सिलेबस देखना है तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और मेरे Telegram channel NET JRF Solutionist पे उस वीडियो का लिंक डाल दूंगा, आप सभी लोग जरूर देखिएगा। इसको मैंने बहुत तोड़ तोड़ करके बताया है कि क्या पढ़ना है आपको, इसमें कौन कौन से टॉपिक्स हैं जो आपको और कवर करने हैं। तो जियोमॉर्फोलॉजी का ये सिलेबस हो गया, क्लाइमेटोलॉजी का देख लीजिए ये सिलेबस हो गया, ओशनोग्राफी का सिलेबस देखिए ये हो गया, ऐसे ही geography ऑफ एनवायरनमेंट का भी सिलेबस है ये हो गया पूरा आपका।
इसके अलावा इसमें आपको पॉपुलेशन geography का सिलेबस देखिए इतना है कवर करने को। फिर सेटलमेंट geography काफ़ी बड़ा सेक्शन है इसका। इसके बाद आप देखेंगे इकोनॉमिक geography काफ़ी ठीक ठाक सेक्शन है इसका भी। इसके अलावा एग्रीकल्चरल geography है ना, छोटा सेक्शन है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। इंडस्ट्रियल geography में सिर्फ मॉडल्स हैं। इसके अलावा geography of transport and trade में देखिए पूरा मॉडल का, रीजनल डेवलपमेंट, फिर cultural social political geography, cultural social geography का सेक्शन पूरा देखिए, और ये है पॉलिटिकल geography का सेक्शन। इसके बाद आता है जियोग्राफिक थॉट जो काफी बड़ा है। इसके अलावा आता है जियोग्राफिकल टेक्निक जो बहुत बड़ा है, सबसे बड़ा यूनिट माना जाता है आपके इस पूरे geography का, सबसे बड़ा यूनिट, मतलब इतना डिटेल में सब कुछ आपको पढ़ना है। और अंत में आता है geography of India and other, सबसे बड़ा टॉपिक ये है ना, मतलब geography ऑफ इंडिया सेकंड पे आता है, पहले पे प्रैक्टिकल geography, ठीक है। ये पूरा हिंदी में भी है, मैं आपको दिखा देता हूँ। आप आप लोग कहोगे मैं हिंदी में नहीं पढ़ाता ना, इसलिए <laughs> देख लीजिए, सिलेबस भी देख लीजिए। जलवायु विज्ञान हो गया, ऊपर देखिए भूआकृति विज्ञान हो गया, नीचे समुद्र विज्ञान, पूरा सिलेबस है यहाँ पर। ये इतना आपको पढ़ना है, इतनी पढ़ाई करनी है। और आप कोई छोटा मोटा एग्जाम नहीं देने जा रहे हैं, आप सभी लोग सेट का एग्जाम क्वालिफाई करके यूनिवर्सिटी में, कॉलेज में एलिजिबल हो जाएंगे, है ना, असिस्टेंट प्रोफेसर बनने के लिए। छोटा मोटा एग्जाम नहीं है, बहुत बड़ा एग्जाम है। तैयारी भी उसी स्तर की आपको चाहिए, उसी स्तर की तैयारी होनी चाहिए, ठीक है। जनसंख्या अधिवास हो गया, है ना, इसके अलावा आर्थिक भूगोल हो गया देखिए यहाँ पे, फिर कृषि भूगोल हो गया, औद्योगिक भूगोल हो गया, परिवहन व्यापार भूगोल हो गया, प्रादेशिक विकास हो गया, सांस्कृतिक सामाजिक भूगोल हो गया, इसके अलावा राजनीतिक भूगोल हो गया, भौगोलिक चिंतन हो गया, भौगोलिक तकनीकियां हो गए, प्रैक्टिकल geography, ठीक है, और इसके बाद भारत का भूगोल हो गया। ये पूरा कंप्लीट आपको पढ़ना है, कंप्लीट पढ़ना है। आप सभी लोग चाहें तो इसकी पढ़ाई आप खुद से कर सकते हैं। मैंने बहुत सारे वीडियोस वगैरह यहाँ पे यूट्यूब चैनल पे दिए हुए हैं, 500-600 से भी ज़्यादा वीडियो इसमें सिर्फ पढ़ाया गया है, क्वेश्चंस करवाए गए हैं ढेर सारे, बहुत सारे, आप वहां से भी कर सकते हैं। एक तरीका ये है। दूसरा तरीका ये है कि आप सभी लोग जुड़ सकते हैं हमारे प्लेटफॉर्म AKJ Academy पे। तरीका मैं आपको क्यों ये वाला बता रहा हूं, क्योंकि देखिए यहां पर जब आप लोग जुड़ते हैं तो यहां पर आपको पूरी तैयारी करवाई जाती है। आपका टेंशन हमारा टेंशन रहता है। इतने वर्षों से पढ़ाने के बाद एक सिस्टमैटिक तरीका बन गया है कंटेंट का, क्या टॉपिक पढ़ना है, कितना पढ़ना है, ठीक है, ये पूरा बन गया है। स्ट्रक्चर्ड क्लासेस हैं वो बन चुकी हैं। पूरा सिलेबस का एक एक टॉपिक आपको पढ़ाया जाए, कोई सिंगल टॉपिक नहीं छोड़ा जाता। इवन प्रैक्टिकल geography जो ज़्यादातर लोग छोड़ देते हैं उसको मैं सबसे पहले कवर करता हूं, ताकि आपका उसमें है ना मार्क्स अच्छा है, कॉन्फिडेंस अच्छा उसमें बने। अभी जो लोग भी AKJ Academy के पेड कोर्सेज में इनरोल होंगे है ना। जो लोग भी इनरोल्ड होंगे पेड कोर्सेज में, आप सभी लोग को पता होगा कि मैं यहाँ पर क्या क्या पढ़ा रहा हूँ। हमारे पास सिक्स मंथ का एक कोर्स है जो बहुत ही जल्दी उसकी उसकी जो एडमिशन है वो बंद होने जा रही है। आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं और इसमें एडमिशन लेकर के आप सभी लोग जितने भी सेट वाले बच्चे हैं छत्तीसगढ़ के, मध्य प्रदेश के, जो लोग भी सोच रहे हैं कि कैसे करें, कहाँ से करें, यहाँ पर आप अगर आते हैं तो आपको कंप्लीट सिस्टमैटिक सारी चीजें दी जाती हैं। मेरी डेली क्लासेस वहाँ होती है, मैं यूट्यूब पे डेली नहीं ले पाता हूँ, लेकिन यहाँ पर मेरी डेली क्लासेस होती हैं। इसकी फीस जो है वो 53% डिस्काउंट पर चल रही है। एक्चुअल फीस इसका है चौदह हजार रुपये, लेकिन मात्र साढ़े छह हजार रुपये में। इवन आफ्टर that अगर आप एक बार में पूरा फीस पे करते हो तो ये पूरा का पूरा अमाउंट आपका पाँच हजार नौ सौ निन्यानवे में हो जाएगा, जो कि लगभग छह हजार रुपये के बराबर है। छह हजार रुपये में आपको पूरा paper 1, पूरा पेपर टू कवर करवाया जाएगा विथ डेप्थ। जो लोग मेरे से पढ़ चुके हैं, है ना, आप चाहें तो रिव्यू देख सकते हैं बच्चों के, आप क्लासेस में नहीं देख सकते हैं। आपको इसमें इस अमाउंट में कंप्लीट geography, कंप्लीट paper 1 तैयार हो जाएगा। इन स्टेट्स में असिस्टेंट प्रोफेसर का भी एग्जाम होने वाला है, तो आपका डुअल बेनिफिट रहेगा। सेट का पेपर पढ़ लोगे आप, यही सेम सिलेबस नेट का होता है, नेट भी आप दे पाएंगे, और यही सेम कंटेंट 95% तक आपका असिस्टेंट प्रोफेसर का भी होता है। तो आप एक पंथ कई सारे काज हो जाएंगे, पूरी तैयारी आपकी यहाँ पर हो जाएगी। ठीक है, ये कोर्स बहुत जल्दी इसका एडमिशन क्लोज होने वाला है छह महीने का। इसके अलावा हमारे पास बारह महीने का भी कोर्स है। अगर आप बहुत आराम से पढ़ना चाहते हैं, लगता है कि नहीं इस बार नहीं कर पाऊंगा, मैं अगली बार का सेट दूंगा, तो आप आराम से बारह महीने कोर्स ले सकते हैं, या फिर आप चौबीस महीने का कोर्स भी हमारा देख सकते हैं। इनमें आपको कंप्लीट geography कई बार पढ़ाया जाएगा, बार बार पढ़ाया जाएगा, ताकि आप अच्छे से उसको कवर कर सकें। और भी बहुत सारी चीजें हैं, जैसे देखिए मैं आप लोग को यहाँ पर क्या क्या देता हूँ, देख लीजिए। आपको यहाँ पर कंप्लीट लाइव क्लास मिलेगा और हर लाइव क्लास का रिकॉर्डिंग क्लास मिलेगा। हर लाइव क्लास का रिकॉर्डिंग, छूट गया क्लास कोई बात नहीं, बाद में देख लेना, ठीक है। आपको पोल वगैरह रेज हैंड के थ्रू लाइव क्लासेस में इंटरेक्टिव सेशन होता है, ऐसा नहीं कि सिर्फ मैं ही बोल रहा हूँ, आपको मौका नहीं मिल रहा है, पूरा मौका मिलता है। हर टॉपिक को बहुत ही डिटेल तरीके से पढ़ाया जाता है, एक्सप्लेन करके, और यूनिट वाइज आपको टेस्ट दिया जाएगा। हर संडे को टेस्ट होता है रात को नौ बजे, हर संडे को जितना पढ़ाया गया उतने पूरे का टेस्ट, तो आपको पता चलेगा कि आप क्या तैयारी कर रहे हो, कितना तैयार कर पाए हैं, कितना कॉन्फिडेंस आ पाया, सब कुछ रियल टाइम। और इसके अलावा आपको सॉल्यूशंस भी दिए जाएंगे और कोर्स ड्यूरेशन आपका छह महीने का रहेगा, सिक्स मंथ, छह महीने तक आप आराम से पूरा क्लास देखिए। तो पूरे सेट की तैयारी आपकी हो जाएगी अलॉन्ग विथ नेट और असिस्टेंट प्रोफेसर। मतलब अगर आप चाहते हो तो, अदरवाइज हमारे पास असिस्टेंट प्रोफेसर के भी कोर्सेज है, मैं आपको दिखा दूं कि हमारे पास असिस्टेंट प्रोफेसर के भी कोर्सेज है, जैसे आरपीएससी हो गया है ना, उत्तर प्रदेश का हो गया, इसके अलावा मध्य प्रदेश का हो गया, यहाँ के भी अवेलेबल है। फिलहाल वो नेट के बारे में बातें थी जो मैंने आपको बताई, ठीक है।
ये पूरा नोटिफिकेशन था, तैयारी करिए आप सभी लोग, क्योंकि आपकी जो तैयारी है, आपकी तैयारी ही आज अगर आप सोचते हैं करने का तो कल ही उसका परिणाम भी आएगा। तो जितनी जल्दी तैयारी शुरू करेंगे उतनी ही जल्दी आप अपने आप को बेहतर कर पाएंगे, ठीक है। कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कॉन्टैक्ट डिटेल्स हैं, आप वहां भी कर सकते हैं। इसके अलावा टेलीग्राम पर भी आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं या डायरेक्टली आप हमें व्हाट्सएप भी कर सकते हो। सब कुछ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो इस वीडियो को शेयर करिए अपने दोस्तों को भी और बताइए कि एग्जाम एक होने वाला है और अभी से तैयारी करना शुरू कर दीजिए। Thank you so much guys. Video को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन जरूर प्रेस करिएगा। Thank you so much, take care, bye bye.